हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, गुड मॉर्निंग। मैं काजोल आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल IQ mentor पर। आज तारीख है 03 july 2021 और मैं आपके लिए current affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके फिर से हाजिर हो गई हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो दोस्तों, आप हमारे चैनल में current affairs के साथ साथ स्टैटिक्स के भी पढ़ सकते हैं, जो कि बेस्ट आपके लेटेस्ट एग्जामिनेशन ट्रेंड पर। तो आज के सेशन की शुरुआत करने से पहले मैं बोलना चाहूँगी कि वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आप हमारे आने वाले लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देख सकें। तो दोस्तों, आपका टाइम वेस्ट किए बिना आइए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं और देखते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न क्या है। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है कि नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत का कार्यकाल कितने सालों के लिए बढ़ा दिया है? तो इसका सही आंसर है एक साल। जी हाँ दोस्तों, नीति आयोग के जो सीईओ हैं यानी अमिताभ कांत का जो कार्यकाल है वो एक साल के लिए बढ़ा दिया है। और यहाँ से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि नीति आयोग का गठन कब किया गया है? तो इसका गठन 1 जनवरी 2015 को किया गया और इसका मुख्यालय जो है वो नई दिल्ली में है। और दोस्तों, नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो नरेंद्र मोदी हैं। तो आइए बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की ओर, देखते हैं आज का हमारा अगला प्रश्न क्या कहता है। हमारा अगला प्रश्न है कि वैश्विक साइबर सुरक्षा सूचांक में भारत की रैंक क्या है? तो इसका सही आंसर है 10वीं। जी हाँ दोस्तों, वैश्विक साइबर सुरक्षा सूचांक में भारत की जो रैंक है वो 10वीं है। और दोस्तों, भारत दुनिया में शीर्ष 10 सर्वश्रेष्ठ देशों में 97.5 अंकों के साथ 10वें स्थान पर है। और हमारा पहले स्थान पर संयुक्त राज्य अमेरिका है और दूसरे स्थान पर यूनाइटेड किंगडम और सऊदी अरब है और दोस्तों तीसरे स्थान पर एस्टोनिया सूचांक है। और हमारा अगला प्रश्न है, राज कौशल का निधन और वे कौन थे? तो इसका सही आंसर है फिल्म निर्मा-, निर्माता। जी हाँ दोस्तों, राज कौशल जो है वो एक फिल्म निर्माता थे। शादी का लड्डू और प्यार में कभी-कभी जैसे फिल्म का निर्देश करने वाले फिल्म निर्माता राज कौशल का निधन हो गया है और इन्होंने दोस्तों अभिनेत्री मंदिरा बेदी से शादी की थी। इसके अलावा हमारा अगला प्रश्न है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसे आप स्टार बना लीजिए और आपके एग्जामिनेशन में ये जरूर से छपा हुआ मिलेगा। तो दोस्तों, हौसला इंस्पायरिंग हर ग्रोथ किस राज्य में लॉन्च किया गया है? तो इसका सही आंसर है जम्मू कश्मीर। जी हाँ दोस्तों, जम्मू कश्मीर के जो उपराज्यपाल हैं यानी मनोज सिन्हा ने ड्यूटी में महिला उद्यमिता को उत्प्रेरित करने के लिए एक व्यापक कार्यक्रम है जो कि हौसला इंस्पायरिंग हर ग्रोथ के नाम से लॉन्च किया गया है। तो दोस्तों, अभी हमने जम्मू कश्मीर के बारे में पढ़ा है, तो आइए हम जम्मू कश्मीर के स्टैटिक जीके को देख लेते हैं और साथ ही साथ उन सारे पॉइंट्स को कवर करेंगे जहां से आपके एग्जामिनेशन में प्रश्न बन सकता है। तो दोस्तों, यहाँ से सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल कौन है? तो मनोज सिन्हा है। और जम्मू कश्मीर की राजधानी क्या है? तो, अ, जम्मू है, यानी शीतकालीन राजधानी जो है वो जम्मू है और ग्रीष्मकालीन राजधानी जो है वो श्रीनगर है। इसके अलावा राज्यसभा की सीट जो है वो 4 है और लोकसभा की सीट 6 है और विधानसभा की 114 है।
इसके अलावा दोस्तों मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करने जा रही हूँ, जो कि दोस्तों सुपर टेट, यूपी टेट या किसी भी शिक्षा भर्ती की तैयारी कर रहे हैं उन लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों जो एसएससी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आप इसका प्रॉपर तरीके से नोट डाउन जरूर कीजिएगा या इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। तो दोस्तों जम्मू कश्मीर में कुछ नेशनल पार्क है, जैसे Dachigam national park, Salim Ali national park और किश्तवाड़ नेशनल पार्क है। और इन नेशनल पार्क से दोस्तों यूपी टेट में सीधा सीधा प्रश्न बनता है और यहाँ से आपका एक नंबर का क्वेश्चन फिक्स होने वाला है। और इसके अलावा दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसे आप स्टार बना लीजिए कि जम्मू कश्मीर की गुच्छी मशरूम को जीआई टैग मिला है। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है जिसे आप डबल स्टार बनाइएगा कि देश का पहला इग्लू कैफे कहाँ खोला गया है, तो दोस्तों जम्मू कश्मीर में खोला गया है। और खेलो इंडिया विंटर नेशनल गेम्स में जम्मू कश्मीर जो है वो शीर्ष पर रहा है। और साथ ही साथ जम्मू कश्मीर ने सुपर सेवेंटी फाइव छात्रवृत्ति योजना शुरू की है। और दोस्तों हेरत उत्सव जो है वो जम्मू कश्मीर में मनाया गया है और जम्मू कश्मीर में पाँच दिवसीय लंबी फोटो प्रदर्शनी का उद्घाटन भी किया गया है। और दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसे आप स्टार बना लीजिए, आपकी एग्जामिनेशन में जरूर से छपा हुआ मिलेगा कि आवास के बाद परियोजना कहाँ शुरू की गई है, तो दोस्तों जम्मू कश्मीर में, और किसके द्वारा, तो मनोज सिन्हा के द्वारा शुरू की गई है। और चिनाब नदी पर दुनिया का सबसे बड़ा आर्च ब्रिज बनाया जा रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और दोस्तों एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन जम्मू कश्मीर में खोला गया है। और दोस्तों आई एम्स जम्मू में आनंदम द सेंटर ऑफ हैप्पीनेस का उद्घाटन भी किया गया है। और हमारा अगला प्रश्न है कि हेल्पलाइन सुकून का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है, तो इसका सही आंसर है जम्मू कश्मीर। जी हाँ दोस्तों, जम्मू कश्मीर में हेल्पलाइन सुकून का उद्घाटन किया गया है। और हमारा अगला प्रश्न है कि इनमें से किस देश को एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में शामिल नहीं किया गया है, तो इसका सही आंसर है भारत। जी हाँ दोस्तों, भारत को एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में शामिल नहीं किया गया है। और दोस्तों एफ ए टी एफ जो है वो ब्लैक लिस्ट उन देशों की सूची है जिन्हें दोस्तों एफ ए टी एफ द्वारा मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवादी वित्त पोषण के खिलाफ वैश्विक लड़ाई में सहयोग नहीं करते हैं। तो देखते हैं आज का हमारा अगला प्रश्न क्या है। तो हमारा अगला प्रश्न है कि किसने आकाशवाणी में महानिर्देशक का पदभार जो है वो संभाल लिया है, तो इसका सही आंसर है एन वेणुधर रेड्डी। जी हाँ दोस्तों, एन वेणुधर रेड्डी जो है वो आकाशवाणी में महानिर्देशक का पदभार जो है वो संभाल लिए हैं। इसके अलावा दोस्तों भारतीय सूचकांक सेवा के 1988 बैच के अधिकारी एन वेणुधर रेड्डी ने 30 जून को आकाशवाणी महानिदेशक के रूप में कार्यभार संभाल लिया है। तो आइए बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की ओर। तो हमारा अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश के नए पुलिस महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, तो इसका सही आंसर है आईपीएस अधिकारी मुकुल गोयल। जी हाँ दोस्तों, आईपीएस अधिकारी मुकुल गोयल को उत्तर प्रदेश के नए पुलिस महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। और दोस्तों आईपीएस अफसर मुकुल गोयल उत्तर प्रदेश के अगले डीजीपी बनेंगे, जो कि दोस्तों उन्नीस सौ सत्तासी बैच के फिलहाल केंद्र में बीएसएफ के अपर पुलिस महानिदेशक ऑपरेशंस के पद पर तैनात हैं। इसके अलावा दोस्तों अभी हमने उत्तर प्रदेश के बारे में पढ़ा है, तो आइए हम उत्तर प्रदेश के स्टैटिक जीके को देख लेते हैं और साथ ही साथ उन सारे पॉइंट्स को कवर करेंगे जहां से आपके एग्जामिनेशन में प्रश्न बन सकता है। तो दोस्तों अगर आपसे पूछता है कि उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है तो लखनऊ है, आप सभी जानते हैं। और राज्यपाल कौन है तो आनंदीबेन पटेल है। और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है तो योगी आदित्यनाथ हैं। और उत्तर प्रदेश में लोकसभा की सीट अस्सी है, राज्यसभा में इकतीस है और विधानसभा में चार सौ तीन है। इसके अलावा दोस्तों उत्तर प्रदेश में कुछ राष्ट्रीय उद्यान है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसका आप स्क्रीनशॉट जरूर लीजिएगा। तो उत्तर प्रदेश में दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य, नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य और चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य पाए जाते हैं। और उत्तर प्रदेश में रसिन बांध और चिल्लीमल बांध का उद्घाटन किया गया है। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश में अर्जुन सहायक परियोजना भी शुरू की गई है और उत्तर प्रदेश में काला नमक चावल महोत्सव का आयोजन भी किया गया है। और शहीद अशफाक उल्ला खां पार्क का उद्घाटन जो है वो गोरखपुर में किया गया है। और सस्ती किराए की आवास योजना की जो शुरुआत है वो उत्तर प्रदेश में की जाएगी। इसके अलावा दोस्तों नवीनीकरणीय ऊर्जा मंत्री आर के सिन्हा ने वाराणसी में ग्राम उजाला योजना शुरू की है। और इसके अलावा दोस्तों उत्तर प्रदेश में केला महोत्सव भी आयोजित किया गया है। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश ने देश की पहली नदी परियोजना केन बेतवा लिंक के लिए हस्ताक्षर भी कर लिया है। और दोस्तों उत्तर प्रदेश ने गाजियाबाद नगर निगम को बीएसई में लिस्ट किया है और साथ ही साथ उत्तर प्रदेश ने दस ऑक्सीजन प्लांट स्थापित करने की घोषणा भी की है। तो दोस्तों आइए बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की ओर। देखते हैं आज का हमारा अगला प्रश्न क्या है। तो हमारा अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने झांसी स्टेशन का नाम बदल करके किसके नाम पर रखने का प्रस्ताव रेल मंत्रालय को भेजा है। तो इसका सही आंसर है रानी लक्ष्मीबाई। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश सरकार ने झांसी स्टेशन का नाम बदल करके रानी लक्ष्मीबाई पर रखने का प्रस्ताव जो है वो रेल मंत्रालय को भेजा है। इसके अलावा दोस्तों मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सरकार ने इससे पहले ही तीन बड़े शहरों का नाम बदल चुकी है, जिसमें इलाहाबाद को प्रयागराज, मुगलसराय को दीनदयाल उपाध्याय नगर और फैजाबाद को अयोध्या कर चुकी है। और हमारा अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है एक जुलाई। जी हाँ दोस्तों, समाज में डाक कर्मियों द्वारा की जाने वाली सेवाओं के सम्मान में हर साल एक जुलाई को विश्व स्तर पर राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस मनाया जाता है। और हमारा अगला प्रश्न है नेशनल चार्टर अकाउंटेंट्स डे कब मनाया गया है? तो इसका सही आंसर है एक जुलाई। जी हाँ दोस्तों, यह दिन उन्नीस सौ उनचास में भारतीय संसद द्वारा की गई institute of chartered accountants of India यानी आईसीएआई की स्थापना के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। अगर आपसे पूछता है कि आईसीएआई का मुख्यालय कहाँ है तो नई दिल्ली में है और इसके अध्यक्ष कौन है तो सीए निहार जम्बूसरिया है। इसके अलावा दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय चिकित्सा दिवस कब मनाया गया है? तो इसका सही आंसर है एक जुलाई। जी हाँ दोस्तों, यह दिन पश्चिम बंगाल के दूसरे मुख्यमंत्री यानी डॉक्टर विधान चंद्र राय के जयंती के रूप में मनाया जाता है, जिनका जन्म दोस्तों एक जुलाई अठारह सौ बयासी में हुआ था।
तो दोस्तों ये थे आज के कुछ current affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके आने वाले एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। और दोस्तों गारंटी है कि यहाँ से आपके चार से पाँच नंबर के क्वेश्चन जो फिक्स होने वाले हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप को JOIN कर सकते हैं, जिसे JOIN करने के लिए seven two six eight double zero nine five eight four पर आप हमें कैपिटल लेटर में JOIN लिख कर भेज सकते हैं और आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए अपकमिंग एग्जामिनेशन की डिटेल्स, नोट्स, पीडीएफ सब कुछ फ्री में दिया जाता है, जिसका फ़ायदा ले सकते हैं। और दोस्तों आप हमारे चैनल के इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं, जहां से आपको डेली बूस्टर के माध्यम से कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो दोस्तों thank you so much for watching video, have a nice and bye bye.